दोस्तों Google AdSense में बार बार बताने के बाद भी न्यू यूटूबर जो होते हैं वो बार बार गलती कर देते हैं जिसकी बज़े से उनका Google AdSense अकाउंट भी जो कना पदरीक्राइन लेकिन लोग को यहां पर गल्दी करते हैं इतने यूटूबर ने वीडिय及 बनाएों तो लोग वीडियो का देखता है क्या परिस्कीप कर देते हैं उनको टाइम ही नहीं नोलेज लेने का यह ब्रकानि बीडियो देखते ही नहीं पस문ी है के पूरा वीडियो देखें इसके बाद अगर आपको नहीं आता है अगर आप एक निव यूटूबर हैं और आपको Google AdSense verification ID से नहीं करना आता तो आप पहले सीख लिजी इसके बाद करिए क्योंकि यह गलती करने के बाद हमारे जो पड़ोस की दुकान तो है नहीं कि गलती करने के बाद हम वहां से जाएंगे और फिर सुधार करवा लेंगे यह जितना भी काम हो रहा है सब कुछ online हो रहा है ना मैं आपको जानता हूं ना आप मुझे जानते हो यह totally सब कुछ online हो रहा है तो फिर एक बार मैं आपको फिर से बता देता हूं आपको कि दस डॉलार completely Google Adsense अकाउंट में होने के बाद हमको गवर्णमेंट आइडी अपलोड करनी पड़ती है जिसके बज़े से वेरिपिकेशन वो मांग रहा है चाहे आपका पासपोर्ट हो सकता है या पर बोटर आइडी कार्ड ड्राइविंग लाइसेंस या फिर पेन कार्ड मै मैं इस पर वीडियो अलक्स बना दिया हूं कि आपको कितनी MB की साइज होने चाही तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रेशन मिल जाएगा तो आप वहां से देख सकते हों तो पता नहीं लोग अभी भी कहां पर गल्दी कर देते हैं हो सकता है कि वो लोग जाए आइडी अकर आइडी डोकुमेंट में वही नेम आपको यहां पर डालना है छोटा बड़ा अक्षर हो सकता है कोई बोलते है कि में पूरा अक्षर टर he Total में लिखूं तो मेरा सक्षेजबू हो जाएगा कुछ लोग बोलते हैं कि जो पहला अक्षर होता है वह बड़ा लेखू बाकि छो तो भी कोई Problem आने वाली नहीं है लेकिन जैसा हमारी ID में है वैसे तो आपको लिकना पड है ऎ ऐसा नहीं कि आईडे में कुछ और है और आप अपने मन से वहां पर कुछ भर सकते हो ऐसा बिलकुल भी नहीं चलेगा आपका एक बार नहीं दो बार नहीं तीन तीन वार फेल हो जाएगा फिर आप बोल देगा कि यार मैंने तो यूटूब पर इतनी सारी मेहनत किया मैंने 4000 सब्सक्राइबर फिर भी जब लास्टाइम पेमेंट का टाइम आया तो मेरा आईडी अपलोड ही नहीं हो रही है यह फेल होते जा रहा है वह आपका दसवार भी करोगे तो भी फेल हो जाएगा क्योंकि आप लोग वीडियो पूरा देखते ही नहीं हो तो आपको फिर से मै के वाई से कितोरो पेन काड आपने बनाया है और आपको जो वाइट कलर की यहां पर पट्टी आती है एक बार कान खोल के सुन ले ना यहां पर जो वाइट कलर की पट्टी आती है तो आपको वहां पर मारकर पेन से फिजिकली सिगनेचर करना पड़ेगा अगर आप सिगने पैसे मेसेज नहीं आ जाएगा रेड कलर का मैं आपको बता दीता हूं कि da document सुवाज missing a valid signature इस प्राओ से एक बार और पढ़ पूर क बता देता हूं कि da document सुवाज missing a valid signature अ आपकी वैलिट signature तो इसमें हैं हैं नहीं missing है तो मैं कहां से इसको आप्रूप कर दूँगा मैं तो फेल ही करूँगा तो यह से गलती है आप बार बार ना करें पहले पैन कार्ड में अपने सिगनेचर कर लिजिए अच्छी तरीके से और जैसा आपका इसमें नेम है डेटेल है बेसा अच्छी तरीके से यहां पर भर दीजिए हां थोड़ा बहुत एड्र तो दो दोस्तों उम्हें वीडियो से थोड़ा बहुत कोई इस से रेलेटेड तो मुझे च्छडू पूच लेना में उसका रंडर परष critique 12 कर दूंगा